नारायण बगड़ नाम की जगह है चमोली में, और वहाँ से तुमको आठ किलोमीटर दूर परखाल पे आना होता है और परखाल से पैदल रास्ता है करीब दो से तीन किलोमीटर का। यह है देवीधुरा मंदिर का गेट। इस तरफ से गेट थी दिख रहा, ये देवीधुरा मंदिर का गेट। सड़क से थोड़ा ये ऊपर आप जंगल देख रहे हो, इस जंगल के ऊपर जाना है। पैंतालीस मिनट का रास्ता है, ऐसे घने जंगलों के बीच से होता हुआ। ये जंगल थोड़े सुने सुने हैं, लेकिन अभी यहाँ भीड़ भाड़ बहुत है क्योंकि गांव वाले घास के लिए गए हुए हैं और रास्ते पे भी काम चल रहा है। ये देखिए रास्तों पे भी काम चल रहा है तो भीड़ भाड़ है, अभी लोग खेतों में काम कर रहे हैं। ये कितनी खड़ी चढ़ाई है और इस खड़ी चढ़ाई पे ऐसी सीढ़ियाँ हैं। ये देखो मेरे नीचे ये हैं सीढ़ियाँ बिल्कुल ढलान पे, और मैं आया था ये सामने से। ये परखाल है, इस तरफ भी ढलान है परखाल के और दूसरी तरफ भी ढलान है। बीच रास्ते में भी यहाँ पर मंदिर है और ये प्रतीक्षालय बनाया हुआ है यहाँ पे आधे रास्ते में। यहाँ परखाल है, परखाल से ये सामने गेट है, मैं जूम करके बताता हूँ आपको। ये है परखाल और यहाँ सामने गेट है और इस गेट से ये रास्ता जो ऊपर पैदल आ रहा है, हमें इस रास्ते पर आना है और यहाँ से इस घने जंगल से होते हुए यहाँ ऊपर आधे रास्ते में ये प्रतीक्षालय है। अभी सीढ़ियाँ ख़त्म नहीं हुई हैं, अभी मंदिर तक पहुँचना बाकी है। ऊपर तक ऐसी ही चोटी तक सीढ़ियाँ ही सीढ़ियाँ हैं। ऐ-, ऐसा रास्ता है, बिल्कुल नीचे से ऐसी सीढ़ियाँ हैं और नीचे से चढ़ते हुए ऊपर आ रहा हूँ। करीब एक हज़ार सीढ़ियाँ हैं ऐसी मंदिर तक पहुँचने के लिए, शायद एक हज़ार एक। शाम के वक्त ऐसी जगहें बहुत अच्छी दिखती हैं क्योंकि धूप हमारे सर के पीछे होती है, तो जो भी देखोगे आप बिल्कुल साफ और चमकता हुआ दिखाई देगा। और यहाँ से ये देखो, आखिरकार पहुँच चुका हूँ मंदिर में। ये है परखाल का महामृत्युंजय महादेव, ये धर्मशाला होगा यहाँ पे। और ये देखिए परखाल का भव्य मंदिर। ये है परखाल का महामृत्युंजय महादेव। ये इस जो छोटा सा यहाँ पे आपको ये पहाड़ था, ये इस पहाड़ की चोटी थी और बिल्कुल ऐसा ही आपको देखने को मिलता है छातेश्वर महादेव में। बड़े से त्रिशूल बनाए हुए हैं और मंदिर के सामने नंदी वगैरह। ये देखिए आप, तो ये था महामृत्युंजय महादेव, बहुत ही प्राचीन मंदिर यहाँ का, परखाल का बहुत ही प्राचीन मंदिर है। यहाँ जगह है ज़्यादा है नहीं, मैं आपको दूर से कहीं बना नहीं सकता वीडियो, क्योंकि ये पहाड़ की चोटी है और यहाँ दूसरी तरफ खड़ी ढलान है मेरे। यहाँ से सीधे नीचे नदी दिखती है, ये देखो, यहाँ से नीचे देखोगे तो सीधे नदी दिखती है। और जो ये दूसरी तरफ मेरे जा रही है सड़क, ये है थराली वाली जो सड़क है, नारायणबगड़ से थराली के लिए जो जाती है, कुमाऊं के लिए, ये वो सड़क है। यहाँ काफ़ी खर्चा आ गया है इस मंदिर पे। और ये राज्य पत्थर जो हैं ये राजस्थान से आ रहे हैं। तो अभी यहाँ ये गांव वालों के सहयोग से ही मंदिर बन रहा है, तो शायद अभी पैसे हो नहीं पा रहे हैं, तो इसलिए मंदिर का काम अभी थोड़ा रुका हुआ है। तो जैसे ही भक्तगण कुछ दान करेंगे, कुछ इकट्ठा होगा, तो फिर इस मंदिर का काम प्रारंभ दोबारा होगा। 2016, 2014 के करीब से तो 14-15 में ये मंदिर दोबारा बनाना शुरू हुआ था। तो इतने साल हो गए हैं तब से लेके ये मंदिर धीरे धीरे बन ही रहा है, करीब करीब हो ही गया है पूरा। ये देखिए यहाँ तक आप पत्थर लग चुके हैं मंदिर पे, ऊपर भी करीब आधा बन चुका है, बीच में इस पे अभी काम होना बाकी है, पत्थर आने बाकी हैं जो कि राजस्थान से आ रहे हैं। ये यहाँ पर हवन कुंड है, पहले हवन कुंड ऊपर था मंदिर के ठीक सामने गेट पे, लेकिन जगह कम होने की वजह से इस मंदिर कुंड, इस यज्ञ कुंड को अब इस टीन सेट के यहाँ जो ये टीन सेट है इसके नीचे यहाँ पर यज्ञ कुंड को स्थापित कर दिया गया है। और जितना भी यहाँ का सौंदर्यीकरण किया गया है, जो सामने बाबा जी आप देख रहे थे, इनके द्वारा यहाँ पर किया गया है। ये बाबा जी की कुटिया है यहाँ पे, और बाबा जी ने यहाँ पे बहुत ही बढ़िया बनाया हुआ है, कितने सारे फूल लगाए हुए हैं बाबा जी ने। और आजू बाजू के जो गांव आप देख रहे हो, इन्हीं के सहयोग से ये मंदिर बन रहा है। भागवत होता है, पाठ होता है, तो उनसे जो जितना भी दान इकट्ठा होता है श्रद्धालुओं द्वारा, उनसे ये मंदिर बनाया गया है। ये देखिए सामने से मंदिर का नज़ारा। तैंतीस गांवों के द्वारा यह मंदिर यहाँ पर बनाया जा रहा है। तैंतीस गाँव वासियों के सहयोग से एवं और भी जो तीर्थयात्री हैं या जो भक्तगण हैं उनके सहयोग से यहाँ पे ये काम लगा हुआ है। अब तक इस पे एक करोड़ का खर्चा आ चुका है। इस जगह का नाम शायद देवीधुरा है और मंदिर का नाम महामृत्युंजय महादेव है।
जगह ये देवधुरा होगी, इसलिए इसको देवधुरा का महादेव कहते हैं। इंटरनेट भी आप, इंटरनेट पे भी आपको ये देवधुरा महादेव के नाम से मिल जाएगा। अगर नहीं मिलेगा तो महामृत्युंजय महादेव लिखिए, महामृत्युंजय के नाम से भी मिल जाएगा। मैं आपको स्क्रीनशॉट दिखा दूंगा। और पहाड़ तो मैं क्या कहूँ, मुझे पहाड़ बहुत पसंद हैं और ऐसी सुकून भरी जगह हैं जहाँ भीड़ भाड़ नहीं रहती है, ये मुझे बहुत पसंद आता है, इसलिए मैं पहाड़ों में घूमता रहता हूँ। सड़कें भी पहाड़ों में बहुत ख़तरनाक हैं, मैं आपको ये दिखाता हूँ। ये देखो, पहाड़ों में ऐसी ऐसी जगहें सड़क हैं और भूस्खलन भी पहाड़ों में होता रहता है। सामने देख रहे हो आप, ऊपर से चट्टान खिसक कर नीचे आ गई है पूरी। बाबा जी ने यहाँ पे बताया कि यहाँ पर 9 सितंबर नंदाष्टमी को, 9 सितंबर 2016 को नंदाष्टमी से इस मंदिर की यहाँ पर जो पुनर्निर्माण था वो शुरू किया गया था और 33 गांव इसमें सहयोग कर रहे हैं। और यहाँ रहता कोई नहीं है, यहाँ अकेले बाबा जी ही रहते हैं। यहाँ पे मोर मोर पंख का पेड़ अभी छोटा है, बड़ा होगा तो बहुत अच्छा दिखेगा। अभी यहाँ ऐसा है, मैं कुछ सालों बाद जब ये मंदिर पूरा बन जाएगा फिर आऊँगा मैं यहाँ। अब चलता हूँ घर के लिए। ये था मंदिर का गेट, यहाँ पीछे था मंदिर। मैं आपको छातेश्वर महादेव भी ले गया था। छातेश्वर महादेव भी कुछ ऐसा ही था, मंदिर की पहाड़ की चोटी पर था और बिल्कुल एकदम, लेकिन छातेश्वर महादेव से बिल्कुल खड़ी चट्टान थी जहाँ से सीधे नदी दिखती थी, लेकिन यहाँ से नदी थोड़ी दूरी पे दिखती है, एकदम नीचे नहीं है। छातेश्वर महादेव बिल्कुल खड़ी चट्टान पे है, वो भी इतना ही करीब, वहाँ भी कुछ इतना ही पैदल है जितना यहाँ पैदल आके जाना होता है। और 45 मिनट के करीब आपको गांव से लेके मंदिर तक आने में इतना वक्त तो लगेगा, करीब 45 मिनट। खड़ी चढ़ाई है लेकिन कोई मुश्किल नहीं है, रास्ता बहुत अच्छा है। यहाँ मंदिर तक सीढ़ियाँ बनाई हुई हैं। ऐसी उत्तराखंड के गांवों के अनछुए हिस्से देखना चाहते हो तो चैनल को सब्सक्राइब करो। मैं आपको उत्तराखंड को बिल्कुल करीब से आपको दिखाता रहूँगा, उत्तराखंड के ग्रामीण जीवन को और उत्तराखंड की जो ऐसी जगह हैं जहाँ के बारे में लोग जानते नहीं हैं वो भी मैं आपको बताऊंगा। तो बने रहिए, सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। और आप अगर मंदिर के लिए कुछ दान करना चाहते हैं तो नारायणबगड़ में परखाल नाम की जगह पे आ सकते हैं और मंदिर में आके स्वयं आप दान कर सकते हैं। ऑनलाइन जैसा यहाँ कुछ है नहीं, क्योंकि मैं नहीं जानता कि ये 33 गांव हैं, कौन बना रहा है, मैं ज़्यादा डिटेल तो नहीं जानता हूँ। लेकिन आप उत्तराखंड से हैं और नारायणबगड़ में हैं इस क्षेत्र के नज़दीक से, तो अपने नज़दीकी मंदिर में आके मंदिर निर्माण के लिए सहयोग कर सकते हैं, दान कर सकते हैं। धन्यवाद।